Hello and welcome back friends, standard 12th Hindi chapter number 7 badal ko ghirte dekha hai। यह पद्य पाठ नागार्जुन के द्वारा लिखा गया है। आज हम इस चैप्टर का फुल Excercise Solution देखने वाले हैं और वीडियो के एंड में मैं आपको EXTRA Questions भी दूंगा जो बोर्ड की एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही आपको हेल्पफुल रहेंगे। हमारे std 12th hindi के सारे चैप्टर की एक्सरसाइज लाइन वाइज आपको प्लेलिस्ट बना के रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कमेंट कर दीजिए। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए हम स्वाध्याय देखते हैं। Question number 1 MCQ। First MCQ is, कवि ने अमल धवल गिरी के शिखरों पर किसको गिरते देखा है? तो आंसर आएगा बादल को। सेकंड, कवि ने छोटे-छोटे मोती जैसे कणों को मानसरोवर में कहां पर गिरते देखा है? तो आंसर आएगा स्वर्ण कमलों पर। थर्ड एमसीक्यू, जब badal ko ghirte देखा तब किस ऋतु का प्रभाव था? तो आंसर आएगा वसंत ऋतु। फोर्थ एमसीक्यू, कवि ने मानसरोवर के श्याम नील सलील में किसको तैरते हुए देखा? तो आंसर आएगा हंसों को तैरते हुए देखा। नंबर 5, ऋतु वसंत का सुप्रभात था, इस काव्य पंक्ति को पूर्ण करना है। तो मंद मंद था अनिल बह रहा। क्वेश्चन नंबर 2, एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए। फर्स्ट, badal ko ghirte dekha hai कविता किस दृष्टि से महत्वपूर्ण है? क-, badal ko ghirte dekha hai कविता प्रकृति के सौंदर्य वर्णन की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। सेकंड, badal ko ghirte dekha hai कविता का रचना काल कौन सा है? तो badal ko ghirte dekha hai कविता का रचना काल पावस ऋतु अर्थात वर्षा ऋतु है। थर्ड, कवि ने कमल को किस रंग का बताया है? तो कवि ने कमल को सुनहरे रंग का बताया है। नंबर 4, badal ko ghirte dekha hai कविता में कवि ने किसका परिवेश प्रस्तुत किया है? तो कवि ने हिमालय के मानसरोवर और पर्वत शिखरों का परिवेश प्रस्तुत किया है। नंबर 5, मानसरोवर में कमलों के ऊपर क्या गिरने से चित्र मनमोहक लगता है? तो मानसरोवर में कमलों के ऊपर बादलों से गिरते मोती जैसे जल कणों के कारण चित्र मनमोहक लगता है। नंबर 6, हंस झीलों में क्या खोजते हैं? हंस झीलों में तीखे और मीठे तंतुओं को खोजते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, दो तीन वाक्यों में उत्तर दीजिए। फर्स्ट, badal ko ghirte dekha hai कविता के प्रथम चरण में कौन सा दृश्य है? तो badal ko ghirte dekha hai कविता के प्रथम चरण में निर्मल सफेद बर्फ से आच्छादित पर्वत शिखर पर बादल घिर आए हैं तथा मानसरोवर झील में खिले हुए कमल के सुनहरे फूलों पर छोटी छोटी मोती जैसी शीतल बूंदें गिर रही हैं। सेकंड क्वेश्चन, हंस किससे उबकर शीतलता प्राप्त करने हिमालय पर आते हैं? तो पावस की ऋतु की उमस बहुत कष्टदायक होती है, यानी गर्मी बहुत होती है तब हंस पावस ऋतु की उमस से ऊब कर शीतलता प्राप्त करने के लिए हिमालय पर आते हैं। थर्ड क्वेश्चन, बासंती सुबह में सरोवर के किनारे सेवालों की हरी दरी पर किसके प्रणय कलह का दृश्य है? तो बासंती सुबह में सरोवर के किनारे सेवालों की हरी दरी पर चकवा और चकवी के प्रणय कलह का दृश्य है। चकवा और चकवी ऐसे जोड़े हैं जिनको श्राप मिला होता है कि रात को ये एक साथ नहीं रह सकते, इसीलिए जब सुबह होती है तो वो अपना क्रंदन यानी कि रोना बंद करके साथ में फिर से बातें करने लगते हैं और मीठे झगड़े करते हैं। इस प्रणय कलह का दृश्य दिखाया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, badal ko ghirte dekha hai कविता में कवि ने किरणों और शिखरों को कैसा बताया है? badal ko ghirte dekha hai कविता में कवि ने सुबह के बाल सूर्य की किरणों और शिखर पर इन किरणों के पड़ते सुनहरे प्रकाश का वर्णन किया है। कवि ने किरणों को मृदु तथा शिखर को स्वर्णाभ अर्थात सोने की आभा जैसा बताया है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित प्रश्नों के सविस्तार उत्तर दीजिए। फर्स्ट है, badal ko ghirte dekha hai कविता में कवि की सौंदर्य की नैसर्गिकता का वर्णन कीजिए। अगस्त 2020 की बोर्ड की एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था। या फिर इस तरह भी पूछ सकते हैं कि badal ko ghirte dekha hai कविता में निरूपित प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन कीजिए। आंसर देखेंगे, badal ko ghirte dekha hai कविता के कवि नागार्जुन ने प्रकृति के कई मनोहर चित्र खींचे हैं। हिमालय के उज्जवल शिखर तो देखते ही बनते हैं, उन पर पावस ऋतु के बादलों को घिरना भी बड़ा मनोरम यानी कि मनोहर लगता है। मानसरोवर झील में सुनहरे कमल खिले हुए हैं, उन पर बादलों से गिरते मोती जैसे जल कण अपूर्व शोभा प्रदान करते हैं। झीलों में तैरते हुए हंसों को देखना अच्छा लगता है। वसंत के प्रभाव की सुंदरता निराली है। मंद मंद शीतल पवन का स्पर्श बड़ा सुहावना लगता है। बाल सूर्य की कोमल किरणों का सुनहरा प्रकाश पर्वतों और शिखरों को भी स्वर्णिम बना देता है। इस प्रकार कविता में वर्णित सौंदर्य की नैसर्गिकता अत्यंत स्वाभाविक और हृदय स्पर्शी है। यहाँ पर कवि ने जो जो भी वहाँ पर देखा है, वो तिब्बत की यात्रा में गए थे और उन्होंने वहाँ पे हिमालय दर्शन किए और मान सरोवर देखा। वहाँ पे उन्होंने जो जो भी सौंदर्य देखे हैं, जो जो भी प्राकृतिक सुंदरता देखी है, वो सब उन्होंने यहाँ पे वर्णन किया हुआ है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू, badal ko ghirte dekha hai कविता में कवि ने किन रंगों के संयोजन से इंद्रधनुषी प्रभाव पैदा किया है? आंसर, कवि देखते हैं कि मानसरोवर झील में कमल के सुनहरे फूल खिले हुए हैं, उन पर बर्फ से आच्छादित चोटियों पर घिरे हुए बादलों से मोती से जल कण गिरते हुए दिख रहे हैं। आसपास की झीलों में कमल नालों की लालिमा लिए हुए आभा बिखर रही है। सुबह बाल सूर्य की सुनहरी किरणें पर्वत शिखरों पर गिरकर उन्हें भी सुनहरा बना रही है। मानसरोवर के पानी में सेवालों की हरी दरी सी बिछी हुई है। इस प्रकार कवि ने कविता में लाल, श्वेत, स्वर्णिम, नील, श्यामल, हरा आदि रंगों का प्रयोग किया है और ये प्रयोग करके इंद्रधनुषी प्रभाव पैदा किया है। ऐसे ही क्वेश्चंस बोर्ड की एग्जाम में पूछे जाते हैं। नंबर थ्री, badal ko ghirte dekha hai कविता में कवि की कल्पना और भावुकता का वर्णन कीजिए। कवि देखते हैं कि मानसरोवर झील पर पावस ऋतु के बादल छाए हुए हैं, उनसे गिरते हुए जलकण कवि को मोती जैसे लगते हैं। हिमालय की पहाड़ियों पर कई छोटी मोटी झीलें हैं। कवि उन झीलों में तैरते हुए हंसों को देखते हैं। वह कल्पना करते हैं कि शायद वर्षा ऋतु की उमस यानी कि गर्मी से व्याकुल होकर हंस अपनी तपन मिटाने के लिए उन झीलों में तैरने आए हों और कमल नाल के तीखे मीठे तंतु की खोज कर रहे हों। रात के समय का चकवा चकवी का वियोग कवि को भावुक बना देता है। उसे लगता है यह कैसा साप है जिसके कारण वे रात में एक दूसरे से अलग रहने के लिए विवश हो जाते हैं। सुबह होते ही उन वियोगी पक्षियों के क्रंदन की समाप्ति होती है और फिर उनका मिलन कवि की भावना को आनंद प्रदान करता है। यह सब कवि की कल्पना है और भावुकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, चकवा चकवी के प्रणय के बारे में कवि ने क्या लिखा है? आंसर देखेंगे। चकवा चकवी विचित्र पक्षी है। उन्हें चीरकाल से रात्रि के समय एक दूसरे से अलग रहने का शाप मिला हुआ है, श्राप। इसलिए ये पूरी रात एक दूसरे से अलग रहकर विरह में क्रंदन करते हैं यानी कि रोते हैं। सुबह होते ही सांप का प्रभाव खत्म हो जाता है, इसलिए इसी के साथ इनके विलाप की भी समाप्ति हो जाती है। कवि भावनाशील प्राणी है।
उसे इस पक्षी को मिला यह शाप व्यथित कर देता है। प्रातः काल उनका विरह क्रंदन बंद होने पर कवि को भी एक प्रकार की सुख की अनुभूति होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव, पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए, यानी कि इन पंक्तियों का अर्थ बताइए। पंक्ति है, बाल ऋण की मृदु किरणें थी, अगल बगल स्वर्णाभ शिखर थे। आंसर, बाल्यावस्था में सूर्य का गोला धीरे धीरे पर्वत शिखरों के बीच उभरकर ऊपर उठता हुआ दिखाई दे रहा था। सूर्य की कोमल सुनहरी किरणें से पर्वत शिखर सोने की भांति चमक रहे थे। सूर्योदय हो गया था। सूर्योदय का यह समय चकवा चकवी पक्षियों के लिए वरदान स्वरूप था। उनके विरह की रात समाप्त हो गई थी। उनका क्रंदन बंद हो गया था। वे रात भर के बिछोह के बाद अब फिर एक दूसरे से मिलकर प्रणय कलह में लीन थे। यहाँ पर संपूर्ण स्वाध्याय समाप्त होता है। जैसा कि मैंने आपको पहले कहा था कि मैं आपको EXTRA Questions दूंगा, तो ये रहे EXTRA Questions। बोर्ड की एग्जाम में व्याकरण विभाग अति महत्वपूर्ण है। यहीं पे हम थोड़ा सा ध्यान देकर अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। Thank you so much for watching friends. हमारे std 12 के सारे चैप्टर्स की लाइन वाइज एक्सरसाइज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। रेगुलर हमारे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। Thank you.